नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि सरकारी और प्राइवेट कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दो पिछले दिनों में सुप्रीम कोर्ट ने कर्मचारियों के लिए कर दिए हैं दो बड़े फैसले। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने कर्मचारियों के हक के लिए कौन से दो फैसले लिए हैं, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट की ओर से पिछले दो दिनों में दो बड़े फैसले आए हैं जो कर्मचारियों के हक से जुड़े हुए हैं। ऐसे कई कर्मचारी हैं जो इन ऐसे मामलों में कोर्ट कचहरी के चक्कर काटते रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट की ओर से बुधवार को कहा गया है कि किसी मामले में कोई सूचना छिपाना, झूठी जानकारी, एफआईआर की जानकारी नहीं देने का मतलब यह नहीं है कि नौकरी देने वाले अपनी मनमानी कर सकते हैं। वहीं एक दिन पहले एक दूसरा मामला भी कोर्ट के सामने आया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कर्मचारियों को अतिरिक्त भुगतान या इंक्रीमेंट गलती से किया गया तो उनके रिटायरमेंट के बाद उसे वसूली इस आधार पर नहीं की जा सकती, ऐसा किसी गलती के कारण हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के दो बड़े फैसले क्या है और उनका कर्मचारियों के जीवन पर क्या असर पड़ेगा, हम आपको सब डिटेल में बताते हैं। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में पवन कुमार की ओर से दायर एक याचिका पर सुनवाई हुई है। पवन को रेलवे सुरक्षा बल में कांस्टेबल के पद के लिए चुना गया था। जब पवन की ट्रेनिंग शुरू हुई थी तो उसे इस आधार पर एक आदेश से हटा दिया गया था कि कैंडिडेट ने यह खुलासा नहीं किया है कि उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जिस व्यक्ति ने जानकारी को छुपाया है या गलत घोषणा की है उसे सेवा में बनाए रखने की मांग करने का कोई अधिकार नहीं है, लेकिन कम से कम उसके साथ मनमाने ढंग से व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अपीलकर्ता की ओर से भरे गए सत्यापन फॉर्म के समय उसके खिलाफ पहले से ही आपराधिक मामला दर्ज किया गया था। शिकायतकर्ता ने अपना हलफनामा दायर किया है जिसके शिकायत पर प्राथमिकता दर्ज की गई है कि वह गलतफहमी के कारण थी। पीठ ने कहा कि इस सेवा से हटाने का आदेश उपयुक्त नहीं है और उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट की खंडपीठ द्वारा पारित निर्णय सही नहीं है और यह रद्द करने योग्य है। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार केरल के एक शिक्षक के मामले में फैसला लिया है। मामला यह है कि शिक्षक ने साल 1973 में स्टडी लीव ली थी, लेकिन इसे इंक्रीमेंट देते समय उस अवकाश की अवधि पर विचार नहीं किया गया था। 24 साल बाद उन्नीस सौ सतानवे में नोटिस जारी कर दिया गया और उन्हें 1999 में उन्हें रिटायर होने के बाद इसके खिलाफ वसूली की कार्रवाई शुरू कर दी। शिक्षक इसके खिलाफ हाई कोर्ट गए, लेकिन राहत नहीं मिली। इसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। अपने पहले के फैसले का जिक्र करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई सरकारी कर्मचारी विशेष रूप से जो सेवा के निचले पायदान पर है, जो भी राशि प्राप्त करता है उसे अपने परिवार के भरण पोषण के लिए खर्च करना होगा। पीठ ने कहा है, लेकिन जहां कर्मचारी को पता है कि प्राप्त भुगतान देय राशि से अधिक है या गलत भुगतान किया गया है या जहां गलत भुगतान का पता चला जल्दी ही चल गया है तो अदालत वसूली के खिलाफ राहत नहीं देगी। जस्टिस एस अब्दुल नजीर और जस्टिस विक्रमनाथ की पीठ ने केरल के एक सरकारी शिक्षक के पक्ष में फैसला सुनाया और उसके खिलाफ राज्य की ओर से गलत तरीके से वेतन वृद्धि देने के लिए वसूली की कार्रवाई शुरू कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें 20 साल की कानूनी लड़ाई को समाप्त कर दिया है और वह केरल हाई कोर्ट के केस हार गए थे। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।